हेलो गाइस, तो कैसे हो सब लोग? आप सबका स्वागत है clash of titans का और एक नए वीडियो में। गाइस, कभी ये सोचे हो अगर डम्बलडोर और गैंडल्फ का अगर कोई मिक्सचर बनता तो वो कैसा रहता? ज़्यादा सोचना नहीं है, वो मिक्सचर इस जैसा होता। तो गाइस, अभी बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं Ignis का फुल ट्यूटोरियल। तो गाइस, हम लोग सबसे पहले बात कर लेते हैं Ignis का पैसिव का। तो Ignis का पैसिव ये कहता है, Ignis का कोई भी स्किल अगर एनिमी को हिट करता है तो फिर एक फ्लेम मार्क छोड़ जाता है, और अगर मार्क्ड एनिमीज के ऊपर Ignis का नेक्स्ट कोई भी स्किल पड़ा तो फिर कुल मिला के तीन तरीके का इफेक्ट्स देखने मिलता है। एक, इसको एक एनहेंस डैमेज मिलता है, जो नेक्स्ट अटैक होता है, जो भी नेक्स्ट स्किल उसके ऊपर यूज़ होता है वो एनहेंस्ड अटैक हो जाता है, ठीक है, यानी कि इंक्रीज डैमेज मिलता है। नेक्स्ट, एचपी को रीजेन कर देता है, ठीक है, यानी कि Ignis का अगर एचपी अगर लो रहा तो फिर उसका एचपी रीजेन हो जाएगा। और तीन, उसका पहला स्किल का कूल डाउन रिडक्शन हो जाता है। तो इस वाले क्लिप में आप जैसे कि देख पा रहे हो, जब भी मैं कोई भी स्किल then के ऊपर यूज़ करता हूँ तो देखो then के सर के ऊपर एक मार्क बन जाता है, देख रहे हो, ये एक फ्लेम मार्क है। तो यही फ्लेम मार्क और जब भी ये मार्क बनेगा तब भी ये सारे इफेक्ट्स आपको दिखने मिलेंगे और यही इसका पैसिव है। ओके, तो गाइस अभी बात करते हैं स्किल वन का। तो अगर स्किल वन अगर देखते हो, ये एक फायर बॉल छोड़ता है एनिमीज के ऊपर, ठीक है, और इसमें इसको दो इफेक्ट्स मिलते हैं कुल मिला के। एक, इसको एक शील्ड मिल जाता है। देखो जब भी मैं स्किल वन को यूज़ करता हूँ, देखो एक वाइट कलर का शील्ड आ जाता है इसके एचपी बार में। और दूसरा, इसका जो नॉर्मल अटैक है वो नॉर्मल अटैक स्पीड एनहेंस हो जाता है, ठीक है। और गाइस, जैसे कि मैंने बताया कि अगर ये मार्क्ड एनिमीज के ऊपर अगर बढ़ेगा तो फिर इसका कूल डाउन रिडक्शन भी हो जाता है, राइट। और ये स्किल वन ना, जब आप गैंक में होंगे या फिर आप क्लोज कॉम्बैट में किसी टाइटन्स के साथ फाइट कर रहे हो तो ये स्किल वन आपको बहुत आला हेल्प करता है। ये डैमेज भी देता है, एक्स्ट्रा डैमेज देता है, और साथ में ये आपको शील्ड भी देता है और अटैक स्पीड भी बढ़ा देता है। जस्ट सोचो, सिर्फ एक अटैक इतने सारा कुछ देता है। तो गाइस, स्किल टू में ज़्यादा कुछ है नहीं बोलने के लिए। ये एक आपका फायर शावर है, ये फायर बॉल शावर देता है, ठीक है। तो जब भी आप ये आप ड्रैग करके किसी भी लोकेशन पे दे सकते हो और उसी लोकेशन में आपका फायर शावर होगा। और अब बात कर लेते हैं स्किल थ्री का। तो ये स्किल थ्री का दो डैमेज होता है गाइस, दिस दो तरीके से डैमेज मिलता है। एक, अगर आप नॉर्मल किसी एनिमी के ऊपर या फिर एनिमी जो ग्रुप्स होते हैं उनके ऊपर अगर ये स्किल थ्री को अगर पॉइंट करके मारते हो तो फिर एक ही डैमेज यानी कि वन टाइप ऑफ डैमेज मिलता है, ठीक है।
और अगर ये सारे के सारे एनिमीज़ अगर मार्क्ड हुए, ठीक है, तो वहाँ पे उसको एक्स्ट्रा डैमेज मिलता है। यानी कि मान लो कि इसका जो बेस डैमेज है वो 800 का है और जब वो मार्क होगा तो फिर 800 प्लस 800 का डैमेज मिलेगा, यानी कुल मिला के 1600 का डैमेज मिलता है। तो ये ये है ये स्किल थ्री का सारा फंडा। तो मैंने तीनों स्किल्स को बता दिए और अभी हम लोग बात करेंगे इसका कॉम्बो। तो जो कॉम्बो मैं यूज़ करता हूँ गाइस वो मैं आप लोगों को बताऊंगा, वो है स्किल टू, स्किल वन, उसके साथ अल्टीमेट, ठीक है। एक चीज़ यहाँ पे ध्यान में रखना है कि अल्टीमेट को कभी भी आप खाली नहीं यूज़ करोगे, यानी कि ब्लैंक फायर नहीं करना है ये स्किल थ्री को। एवी फेंक दिया एनिमी ग्रुप के ऊपर या फिर एनिमी के ऊपर, ऐसा नहीं करना है, क्योंकि अगर आप ये करोगे तो फिर ये 800 का सिर्फ बेस डैमेज ही आपको मिलेगा। और अगर आप पहले मार्क कर लेते हो एनिमी को, यानी कि फ्लेम मार्क पहले कर देते हो कोई भी स्किल यूज़ करके और फिर इसका स्किल थ्री को यूज़ करते हो, यानी कि अल्टीमेट को यूज़ करते हो, तभी जाके आपका फ़ायदा है, क्योंकि वो बेस डैमेज के साथ एनहेंस डैमेज भी आपको मिलेगा। यानी कि 800 जब ये लेवल वन में होगा स्किल थ्री तो 800 प्लस 800 इक्वल्स टू 1600 का टोटल आपको डैमेज मिलेगा। और ये इनफ होता है अर्ली गेम में कोई भी एनिमी को ख़त्म करने के लिए इनफ होता है। और तो गाइस अभी मैं दिखा देता हूँ जो इंचेंटमेंट मैं यूज़ करता हूँ Ignis के लिए। आ, ये है आपका सिम्टम ऑफ लाइट और साथ में लॉक एम। और नीचे ये देखो नमनेस, ये यूजुअली लोग यूज़ नहीं करते बट मैं ये यूज़ करता हूँ नमनेस को लॉक एम के अंदर। ये आपको एक एक्स्ट्रा 12.5% का रेजिस्टेंस देता है और जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आपके सामने नतालिया हुआ या फिर वीरा हुआ तो ये रेजिस्टेंस बहुत ही काम में आता है तभी, ठीक है। और अभी हम लोग क्विकली देख लेते हैं कि जो आइटम सेट मैं इसके साथ यूज़ करता हूँ। तो गाइस आप दो तरीके से इसको, इसका मूवमेंट को आप बिल्ड कर सकते हो दो तरीके से। एक तो है या तो आप इंचेंटमेंट किक्स को ले लो जो कि आपको एक्स्ट्रा मैजिक पेनिट्रेशन देता है, या तो फिर आप ले सकते हो flashy boots. Usually flashy boots मैं यूज़ नहीं करता हूँ, लेकिन वो फ्लैशी बूट्स भी सही है जो कि आपको कूल डाउन रिडक्शन देता है, ठीक है। और उसके साथ उसके बाद आप बूम स्टिक को ले सकते हो। ये मेरा कोर है, ये मेरा कोर आइटम है जो कि एक्स्ट्रा डैमेज देता है। और बाकी दो तीन आइटम्स मैं लेता हूँ जैसे कि बेरिट्स एगोनी और साथ में स्टफ ऑफ नल। अभी ये दोनों ही आपको डैमेज भी देता है और साथ में थोड़ा बहुत वो डिफेंस भी मिल जाता है। गाइस फोर्थ आइटम में मैं या तो हकातेस डायडेम को लेता हूँ या फिर रियाज ब्लेसिंग्स। तो गाइस मैं रियाज ब्लेसिंग को तब यूज़ करता हूँ जब मेरे सामने वीरा होता है या फिर नतालिया होता है या फिर कोई अच्छा खासा डैमेज डीलर्स होते हैं जो कि बहुत डैमेज करते हैं, ठीक है। तो ये एक आपको ना ये एक लो शील्ड बना देता है, एक लो शील्ड देता है, लो हेल्थ का शील्ड देता है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और फाइनल आइटम में मैं यूजुअली आर्कटिक ऑर्ब को यूज़ करता हूँ। आप जानते हो आर्कटिक ऑर्ब के बारे में, जो आपको फ्रीज़ कर देता है और कोई भी अटैक आपके ऊपर नहीं लगता है। तो ये बहुत ही अच्छा खासा एक आइटम है जो कि आपको हेल्प कर देता है, ठीक है। और तो गाइज़ हम लोग अभी देखते हैं कि इसका आर्केना सेट कैसा रहेगा। और मैं मेरे स्क्रीन के ऊपर ही आर्केना दे दे रहा हूँ गाइज़। ये वाला आर्केना आप directly as it is use कर सकते हो, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
तो गाइस वीडियो ख़त्म करने से पहले मैं Ignis का कुछ काउंटर्स बता देता हूँ। जो लोग Ignis को आराम से काउंटर कर पाएंगे वो है आपका क्रिकनैक हो गया, या फिर आपका नेक्रोथ हो गया, या फिर आपका अगर मार्क्समैन पकड़ते हो तो फिर वहाँ पे हयाते हो गया, ठीक है। तो इन सारे कैरेक्टर से थोड़ा बच के रहना। तो गाइज I hope ये वीडियो आप लोगों को बहुत हेल्प करेगा, और अगर वीडियो यहाँ तक अच्छा लगा है तो फिर प्लीज़ लाइक करना मत भूलना, सब्सक्राइब ज़रूर करना और बेल बटन दबाना मत भूलना, ठीक है। तो गाइज़ आज के लिए बस इतना ही और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.